हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक टू माई चैनली स्मार्ट स्टडी लेक्चर में चलो फ्रेंट्स आज के इस नए वीडियो में मैं आपको क्लास 10 मैथ का जो आपका मॉडल पेपर है उसको आपको सॉल्व कराने वाले हैं देखे फ्रेंट्स सबसे पहले हम 20 mcq को सॉल्व कराए देखे फ्रेंट्स यहां पर आपका क्लास 10 मैथ का आपका पूछा जाएगा तो देखे फ्रेंट्स यहां पर प्रस नमर पहला दिया है कि समीकरण 3x का 2x प्लस का 1x3 पराबर में 0 का विवित कर होगा देखे यहां पर चार आप्सन रहेगा जिसमें सापका कोई एक आपसन ठीक है तो इसको आपको क्या करना रहता है आपको भूला भरना रहता है तो दिखे यहां पर यहां पर इनकी सामीकरण कि सब्रस में 1 बटा 3 बराबर में 0 का बीबितकर होगा तो देखें बीबितकर को हम किसे परदर्शित करता है तो D बराबर क्या होता है B स्कुरार माइनस का 4 A C होता है तो देखें यहां से B का मान क्या दिया है एक बट्टा थीरी अब दीके थीरी से थीरी कैंसल हो जाएगा तो यहां से आपका क्या मिल जाएगा माइनस दू का बहर कितना होता है तो आपका माइनस का प्लस ही हो जाएगा चार माइनस का यहां से आपका चार ब्राबर में कितना हो जाएगा जीरो तो विभीत कर डी कमान कितना केटम stuffing आगया फ्रेंट रही आपका आगया जीरेंगे जो आपका दिशिया यहां पर प्रस मेंसमिला दिया इसका ड आपस नापका क्या हो जाएगा अब दिखिये फ्रेंटस प्रस नमबर दूसरा तो याई रही ऑयक फ़तर इक स्क्वार प्लस में सेवै एक तो देखर प्लस में 10 के सुन यंक है तो दिखें ए ऐ ऐपसंदिया माइनस दौका माइनस पाँच और दो का माइनस का पाँच और इसका क्या पूछ रहा है सुनियंग पूछ रहा है तो दिखे फ्रेंस इसको हम 0 के equal कर देंगे अब दिखे इसका गुलान खंड करेंगे तो यहाँ पर कितना दिया है 10 तो 10 का दिखे यहाँ पर 1 का 10 में गुला करेंगे तो कितना आएगा 10 आएगा अब इस 10 का ऐसा गुल X अब प्लस में 10 ब्राबर में 0 अब देखे इन दोनों में से क्या कामन है तो X कामन है तो X प्लस का 5 हो जाएगा अब प्लस में इन दोनों में से 2 को कामन करेंगे तो X प्लस 5 हो जाएगा ब्राबर में 0 अब देखे यह आपका दोनों क्या है सेम है तो एक ब्रेकिट्स में हो जाएगा X प्लस 5 और दूसरे में क्या हो जाएगा X प्लस का 2 बरावर में 0 अब दिखे फ्रेंड्स यहां से यदि X प्लस 2 बरावर 0 तो X बरावर क्या जाएगा दूशरा आपका दिए आ है X प्रस नबर अपका डिया है इसका राइट एंस Celों क्या हो जाएगा यानिकि मानेस दो कमानेंस पांच तूछ। इकस के दो मान आगए ठीक है। यहां पर कितना ँनकीाठ ऑफ़ थया है इसका राइट एंसर जाह टूश। और यहांब करेंगे तो दिखेए हम पर तीसरा दिआ है यहाब आप देख सकते है दिखेए हैं जी कि समई करन आपका देjan आब इसको समिकृण दिया है और इसको तो क्या करेंगे जृणनेपर क्या करें जोड़ने पर तो क्या करेंगे ने पर यहां अब इस्सक्राइगी समीक्राहि नमबर एक में रख देंगे तो समीक्राहि क्या दिया है एक स्प्रीन में 10 तो 1 के जगाव हम 7 रखेंगे तो 7 Wayne ब्राबर 10 हो जाएगा और वाई ब्राबर यहां सप पह cervant करेंगे तो 10-7 वराबर्म कितना जाएंगा 3 तो वाई कमान कितना गया 3 आ गया 3 और साथ चले देखते हैं कि कमान 7 और तीन कि आपको पर यहां कि 2 आपका नहीं होगा क्यूंकि एक से q-5 आपकोदी आंपकि कितना नमबर जो आपका फोर दिया है कि यदि किसी समांतर स्रेणी में पदो की संख्या यान है तथा अंतिम पद यल है तो यन पदो का योगफल होगा तो दिखे फ्रेंट समांतर स्रेणी में यन पदो का जो योग होता है दिखे फ्रेंट एक आपका होता है यन पदो का योग तो इसके लिए जो आपका SN का फर्मूला होता है, SN is equal to N by 2, और A plus में क्या होता है, यल होता है, यह आपका क्या होता है, पर्थम बद होता है, तो यहाँ पर देखे फ्रेंट जो आपका प्रस नंबर जो आपका 4 दिया, इसका राइट एंसरो हो जाएगा, SN बराबर N by 2, A plus में य क्या होगा, तो दिखे, A option दिया, 90 degree, B option दिया, 60 degrees, और यहाँ पर C option दिया, 120 degree, D option दिया, 45 degree, तो दिखे, जो आपका question नंबर जो आपका 5 दिया, इसको कैसे solve करेंगे, तो आपका दिखे, फ्रेंट्स, यहाँ आपका प्रस नंब बोला है कि तिरभूज ABC में, यहाँ आपका बोला है कि AB बराबर आपका दिया, यहाँ पर दिया, 6 under root 3, उसके पास AC कमान दिखे, दिया है 12, 12 semi और BC कमान दिया है 6 semi, ठीक है, यहाँ आपका semi में दिया है, तो हमको बताना है कि कूण B का जो मान होगा, आपका क्या होगा, ठीक है, तो दिखे, फ्रेंट्स, यहाँ पर ह 2 का स्क्राइंगे, ठीक है, 12 का बर्ग बराबर में, यहाँ क्या होगा, 6 under root 3 का बर्ग, आप प्लस में 6 का बर्ग हो जाएगा, ठीक है, अब दिखे, बार का स्क्राइंगा, कितना होता है, 144 बराबर में, यहाँ से 6 का बर करेंगा, तो 36 इंटु में, ठीक है, अंडर root 3 सकते हैं 36 इंटू 4 अब देखे जब इसका हम कुड़ा करेंगे तो चोचो को कितना होता है 24 का चारांसिल दो चार्तियां बारत दू 14 यानि कि 144 बराबर 144 आ ठीक है तो देखे फ्रेंट्स यहां पे यदि आपका दोनों मान गया है बराबर रहते जो आपका कूण भी होगा या आपका होता है पाइथा गोरा स्परमेथ इसलिए आपका कूण भी कमान हो जाएगा वह आपका क्या होगा नवे डिगर हो जाएगा क्योंकि दोनों यहां दिखे जो आपका एबी एसी का बर गया इस दो भुजाओं के वर्ग के योगफल क्या है ब्राबर आ रहा है दीन और दूसरा बिन्द लिए चार कामा ऊन कि दूरी क्या होगे दिखे इसको कैसे सॉल्प करेंगे हम जानते हैं कि दू बिन्दु की जो भीज की दूरी जो सुत्र होता है हम जानते हैं कि ध वर्भर डी बराबर होता है दिखें रूट के अंदर यानि करण 2-1-1 एकशस यहां का माने आपका Y1 का मान दूसरा आपका X2 और Y2 माने तो X2-X1 का बर्ग, एक्सटू का जबब हम क्या रखेंगे चार 6-A1-2 का ने hing, बर्गा परमें Y2-Y1 तो यहां साथ का करना ऐगा यहां सा लिए, यहां से कितना हैगा थिरी में से वन को खटाएंगे तो यहां से रूट के अंदर में कितना हो जाएगा इसको भी सकते हैं यानिकी आपका सी आप संधियाएँ च्वाप्स नमबर शिख्छ दिया है यह भी आपको अच्छे संधिया होगा अब चिलेखें नमबर सात्वा इसको आप च्वाप संधिया है कि कौन सव अभाज संख्याओं का यूग मा है तो एक संधिया 18-25 आप संधिया पंद्रौ फिस यूग महत्टी इसव क्या करेंगे एस सी हब याद करेंगे एस सी एप तो जब आज़्ाइगा तो समझ लीजेगा आपका क्या हो जाएगा एंसोर जाएगा तो यहां पर दिखें आप दिया पहला अठारा क्या करेंगे अप। लिखर निकालेंगे तियांस क्या हो जागा 29 18 तीन तिन तरी का नो और तीन कम तीन हो जाएगा ठीक हैं दूसरा आपक दिया 25 यहां से अब क्या हो जाएगा फ्रेंट 25 25 कम 5 अब देखिए कि इन दोनों में किया क्या मनें तो देखिए एक आपका क्या हो जाएगा इसमें आपका आप कोल जाएस सब किया रहा है यहाँ अब ठीक है लेकिन जब इन दोनों का भी निकाल लेंगे तो आपका 1 से अधिक आएगा इसलिए जिसका hcf आपका 1 होगा वही आपका क्या हो जाएगा सब हाज संख्या होगा युगम होगा यानि कि ए अपसन आपका क्या हो जाएगा राइट हो जाएगा अब देखे फ्रेंट्स प्राइस नमबर यहाँ पे जो आपका आठवा दिया है कि यदि समीकरंट क्या दिया है कि 3x स्क्वार माइनस का 12x प्लस में k बराबर 0 के मूल बर बर बोलेगा तो इसके लिए जो भीवीद कर्ड दी होता है का मान क्या होता है तो दिखे यहां से भीवीत करड का मान क्या होता है कि 12 घृब क्यार रखेंगे मर मस का 12 evenhr का 14 तो एक जो पशस्वार का गणा जिए 3 और के ब्राबर में जाएगा जिरो तो माईनश बारा कितना हो जाएगा धुब लुटा इसको प्राइब हो जाएगा तो बारा बर में चला जाएगा तो यहां पर आठा प्रसिंद दिया है इसका राइट उटर क्या हो नम्बर नो तो दिखे जो आपका फ्रक्रास्ट नम्बर नो दिखे कि 1-10卵 थिस्ट डिघरी का मांड होगा तो इब यह आपनों धिया अंडे र ጥ hours धिया वान बंदेर यह ऊप्षान धिया अटे स servers tiro तो दिखे जो आपका question number जो आपका 9 दिया है इसको कैसे solve करेंगे तो यहांसे हो जाएगा 1-10 T-Sons तो 10 T-Sons का मान होता है एक बट्टा अंडर रूट 3 का 3 होता है और इसका आपका square लिया तो बर्ग हो जाएगा आपान में 1 प्लस में यहांसे भी आपका हो जाएगा एक बट्टा अंडर रूट 3 और इसका क्या हो जाएगा square बराबर में यहांसे लिख सकते हैं 1-1 यहांसे हो जाएगा 1-3 और अपान में 1 प्लस 1 बट्टा 3 अब देखे फ्रेंट्स यहांसे क्या करेंगे कि अब देखे यहांसे हो जाएगा 3 पलस 1 और अपान में से 3 को कैंसल कर देंगे और टीरी मेंस फोर इसको डॉडड करेंगे क्या जाएगा एक बट्टा दो आजाएगा अब देखे यहां पर जो आपका कोश्चन नम्बर को आपका 9 इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा एक कोश्चन नमबर 10 देखे जोगत दिया कि बृत के परिगत बनी चोत्रभूज की आमने शामने की भूजाओं बूसाएं के अंध्र पर कोड अंत्री तहें तो देखें यहाँ पे यादि कि यादिक कोड़ यहाँ निजोगा यहाँ पे यहाँ पर यहाँ पर यहाँ ब्रीत का चेतरफल और परेधी संख्यातम गरूप से समान है तो उस ब्रीत की तरिजिया होगी। तो दिखे ए आप सन्दिया 2 unit, B आप सन्दिया πाई unit और C आप सन्दिया 4 unit, D आप सन्दिया 4 unit. तो दिखे फ्रेंड्स यहां बे जो आपका question number जो आपका 11 गारा दिया है इसक में समान है तो देखे यहां से पाइ से पाइ से चैसल हो जाएगा एक र से एक ह Nein तो और बलाबर किहाथ क्या जायएगा टू अ大 बेट लिए आपगा जाता टुण गौरण तो उनके प्रिश्टिय छह तरफलों का अनुपात होगा तो दिखे ए आप संदिया 9 संदिया 16 9 और स्य आप संदिया 3 संदिया 4 तो दिखे फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपका क्वेश्चन नुबर 12 दिया है इसको कैसे सॉल्ब करेंगे इसमें आपका क्या बोला है कि दो गोल के आयतनों का अनुपात तो गोला का अनुपात बोल रहा है लिए इसका अनुपात बोल ला है तो चार बटा थीरी पाई आर्टू का क्यूब ब्राबर में कितना बोला इसका अनुपात किना बोला है 27 समंद्य 64 तो यहां से को हो जाएगा र वन अपण में इस पूरे का क्यूब ब 레बर में 27 कम ली सकते हैं 3 और यहां से आपका र 2 बहलंदीं 3 4 आ जाएगा उसके वासा आपका प्रयसलिय थे हैं और उन इके प्रिष्टीं और जyer चीजिए उपाश च्बाट के डिके लिए बर्वटा फीश्टीर छेत्रफोली आपे की दो गोल आ अ कि तो हो दा फोर पाई पाई टिर झाटाहें आरट्री की प्रस्कवारि अनधे 4 फोर पाई व 투 को हो दो जाएगा तो पाई इस millimeter का स्कॉार 16 हो जाएगा तो दिखे friends यहाँ पे अपका जो कोईस्ट नम्बर जो आपका बारा दिया है इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा 9 संबंदे सोल यानि कि जो आपका ए आपका क्या हो जाएगा friends राइट हो जाएगा अप चले देखते हैं 59 payroll और इसकार हो जाएगा 25 फ्रेंड यहां पे प्रस नंबर 14 कि वह बड़ी से बड़ी संख्या जिससे की 122 और 70 को विभाजित करने पर सेजफल करम सर आठ और 5 प्राप्ट होता है तो होगी तो दिखिए आप संधिया पंदरभी आप संधिया तेरसी आप संधिया 17 और ड्याप संधिया 14 तो यहां पर आपका प्राइशन में क्या बोला बुर्ण ओर करेंगे तो यहां से कितना हppo 15 हो जाए गा और यहां drug दो अगए siad ke सकता है यहां से पांच यहां से इन दोनों में जाओ इसका स्वाइब करेंगे तो आपका 13 हो जाएगा तो यहां पर प्रस नंबर जो आपका 14 दिया है इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा बी आपका राइट हो जीरो का हल होगा तो दिखे फ्रेंट जो आपका 15 नंबर प्रस न दिया है कि इसमें आपका बोल ला है कि 3x प्लस में 3x प्लस में 2y बराबर में 6 और उसके बाद से y बराबर जीरो का हल होगा तो y बराबर जीरो दिया है इसमें क्या करेंगे मालिज आपका समिकर नंबर 1 है इसमें हम रख देंगे तो यहां सो जाएगा 3x अप्लस में 2 into y के जावब पर 0 बराबर में 6 तो 3x बराबर क्या आ जाएगा 6 तो x की value किया हो जाएगी 6 बटा 3 यानि कि 2 आ जाएगा तो x का मान 2 और y का मान क्या हो जाएगा 0 तो दिखे फ्रेंट्स यहां पर जो आपका प्रस नमबर 15 दिया है 2 कामा 0 आपका दिया है कि नई आपसन में तो दिखे फ्रेंट्स यहां पर जो आपका पहला मान रहाता है और आपका x का रहाता है चुकि यहां पर देखिए आपका X के value कितना है दो तो यहां पर दो और जीरो हो जाएगा यह आपका राइट हो जाएगा अब देखिए प्रस नमबर 16 यानि कि To Do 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 कर लेंगे ठीक है और समानतर में पूछ रहा है तो इन दिखे कितनी संख्या है एक दो तीन चार पांच इसमें पांच से ड्वाइड कर देंगे तो यहां से क्या आपका सी आपसन आपका राइट हो जाएगा अब चले देखते हैं फ्रेंट्स प्रस नमबर 17 दिया अब देखे फ्रेंट्स नमबर 18 दिखे जवाब का प्रस नमबर 18 दिया है साइन 15 दिखे अपान में कास 75 दिखे गरी का मान होगा तो यहां प्रेंट्स यहां प्लस ठीटा टू का वैलू क्या हो जाएगा यहां से प्ंदरओ डिघ्री अप्रस में यहां से पचातर डिट होगा अब चले इसको एक और तरीके से स्वाप कर सकते हैं यहां साइन 15 दिखे आर आप आम 90 degree minus का यहांप हम ली सकते हैं 15 degree क्योंकि 90 में से जब 15 खटाएंगे तो आपका कितना जाएगा पचौतर आ जाएगा और देखिए 90 90 डिगरी माइनस ठीटा परबर क्या होता है और नबे डिगरी में सब 15 गटाएंगे तो यहां सब इसको ली सकते हैं साइन पंदर डिग्री और अपनमे साइन टी माइनस ठीटा बराबर क्या हुता है कौस साइन कोषीन आपका इस साइन खर सरेणी 3 कामा 1 कामा मैनस 1 का मैनस 3 के लिए सारव अंतर होगा सारव अंतर का मतलब क्या होगा कि डी का मान हमको पूछ रहा है तो डी बराबर क्या होता है कि सेकेंड टर्म में से फॉस्ट टर्म को हटाते हैं तो यानि कि दूसरा पत क्या दिया है तो दिखें यहाँ पर आपका 6 arzन दिया है यहाँ कोस्ट नमबर होगा तो पार सेक्व धी Matter लगभर के नदर या टो सेक ठीक खी का मान होगा यहांगो तो सेक ठीक 4 व्रेंट के 15 इन मान होता है यहां किस्त que? Like City, 1967 agreements इस्का 2 तो इन दो जाया निकि कि हम ठीटा पर रख्या जाएगा साथ डिग्री तो दिखें यहां वाजवा आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को जरू सस्क्राइब कर लिजिएगा थैंक यू